तो welcome guys. Guys क्या आपका हेडशॉट नहीं लगता है? और अगर लगता भी है तो कभी कभी लगता है। तो गाइस घबराओ मत, क्योंकि आज जो मैं ट्रिक और सेटिंग बताने वाला हूँ इसको करने के बाद आपका ऑटो हेडशॉट लगने लगेगा। तो गाइस हेडशॉट मारना इतना इजी है, आप लोग को यकीन हो जाएगा। मतलब गाइस अगर आप हेडशॉट नहीं मार पाते हो तो आपके लिए बहुत ही हार्ड लगेगा, लेकिन जो मैं ट्रिक और सेटिंग बताऊंगा उसके बाद आपका हेडशॉट ऐसे लगेंगे मानो कि आप हैकर हो। और यकीनन मानो कि आप इतना ईजी हेडशॉट मार पाओगे, वो भी बहुत ही बेहतर तरीका से। पहले मुझे भी हेडशॉट मारने में बहुत ही हार्ड लगता था। मैंने भी गाइस यूट्यूब पर एक वीडियो देखा था जिसमें सेटिंग और ट्रिक बताया था। उस सेटिंग और ट्रिक को करने के बाद मेरा आसानी से हेडशॉट लग रहा है। अब गाइस मुझे लगता है कि हेडशॉट मारना इतना इजी है, जब मेरे लिए इजी हो ही गया है तो मैं सोच रहा हूँ कि आप लोग के लिए भी इजी कर दूं। मतलब कि उस सेटिंग और ट्रिक को मैं आप लोग से शेयर करूं जिससे कि आप लोग का भी हेडशॉट में इंक्रीज हो जाए और आप भी इजी तरीके से हेडशॉट मार पाओ। तो गाइस मैं तो आप लोग के भलाई के लिए बता रहा हूँ, बस आप लोग भी मेरा भलाई के लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। तो गाइस सबसे पहले तो अपने सेटिंग में आना, कंट्रोल सेटिंग में आना और यहाँ पर विजुअल पर आ जाना। चलो मैं नीचे की ओर स्क्रॉल करके मैं बताता हूँ कि आपको कहाँ जाना है। जस्ट आपको स्क्रॉल करते जाना है और नीचे पे आना है, आपको विजुअल दिख जाएगा। विजुअल के अंदर आपको एक सेटिंग मिलेगा कर्सर टाइप। जस्ट ये सेटिंग आपका क्लासिक पे होगा, इसको आप न्यू पर सेट कर देना। काफी लोगों ने करके भी रखा है, जिसने नहीं किया है वो कर लो, क्योंकि बहुत फायदा है इस सेटिंग का। बाकी वीडियो का लास्ट में बताऊंगा कि इसका क्या क्या फायदा है और इस सेटिंग का हेडशॉट से क्या ताल्लुक है। अब नेक्स्ट सेटिंग है ग्राफिक्स सेटिंग। इस सेटिंग को अच्छा से समझना, चाहे आपका हाई एंड डिवाइस हो चाहे आपका लो एंड डिवाइस हो, आप इस सेटिंग को स्टैंडर्ड पर ही करके खेलना, इससे आपका गेम ज्यादा स्मूथ चलता है। ज्यादातर देखा गया है जब जब हमारा गेम स्मूथ चलता है तब हेडशॉट में ज्यादा इंक्रीज होता है। अब नेक्स्ट सेटिंग करना है अपने राइट फायर बटन को, अपने राइट फायर बटन का साइज को 40 पर सेट कर देना। 40 का साइज ना छोटा होता है ना बड़ा होता है, आपका एक्यूरेट साइज होता है जिससे कि आपका हेडशॉट आसानी से लगता है। मतलब कि जरा सा भी ड्रैग करो आपका हेडशॉट आसानी से लगता है। अब नेक्स्ट सेटिंग है Sensitivity Setting. इस सेटिंग को भी अच्छा से ध्यान से देखना। देखो अपने Sensitivity Setting में सभी Sensitivity Setting को आप 100 पर सेट कर देना। बस रेड डॉट Sensitivity Setting और जनरल Sensitivity Setting को अच्छा से ध्यान से देखना। सबसे पहले अपने रेड डॉट Sensitivity Setting को 81 पर सेट करना और फिर जनरल Sensitivity Setting को आप 90 पर सेट कर देना। चाहे आपके पास लो एंड डिवाइस हो चाहे आपके पास हाई एंड डिवाइस हो, इसी सेटिंग को आप कॉपी कर लेना। अब फर्स्ट सेटिंग कर्सर टाइप मैंने बताया था कि वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। तो गाइस ऐसे तो इस सेटिंग का काम है कि ये जो कर्सर है, मतलब कि ये जो एम है ये छोटा बड़ा होता है। जब ये सेटिंग नहीं आया था तब अपना एम जो है इस तरह से लगता था। जब ये सेटिंग आया उसके बाद अपना कर्सर आप इसको न्यू पर सेट करोगे तो इस तरह से लगेगा। बट गाइस न्यू पर सेट करने के बाद हेडशॉट लगता है। इसमें क्या लॉजिक है ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन एक बार आप करके देखना, आपका यकीन मानो हेडशॉट लगेगा। बाकी आपका लग रहा है कि नहीं कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर से कर देना। तो I hope कि गाइस आपको सारा कुछ समझ में आ गया है। मैं मिलता हूँ ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।